अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Eid special में आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ समोसा Pinwheel बनाने की रेसिपी। आप लोगों ने समोसे तो बहुत तरीके के खाए होंगे, मेरे चैनल पर भी समोसे की रेसिपी कई तरीके के अपलोड हैं, लेकिन आप लोग जब एक बार इस तरीके की समोसे Pinwheel बना लेंगे तो आपको काफ़ी पसंद आएगा। ईद के मेन्यू में इसे आप शामिल कीजिएगा, अपने मेहमानों को खिलाइएगा और सबकी तारीफ़ें पाइएगा। तो चलिए आइए आज की इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं और हम देखते हैं समोसा Pinwheel हम किस तरीके से बनाकर तैयार करेंगे और किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। Pinwheel समोसे बनाने के लिए सबसे पहले स्टफिंग रेडी करेंगे। स्टफिंग रेडी करने के लिए एक बाउल लेंगे और इसमें यहाँ पर 100 ग्राम बोनलेस चिकन का कीमा निकाल लेंगे। तो यहाँ पर चिकन का कीमा लेने के बाद में अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबल स्पून लहसुन और अदरक का paste. Ginger garlic paste add करने के बाद में आप पाउडर मसाला ऐड करेंगे। तो पाउडर मसालों में यहाँ पर हाफ़ टी स्पून लाल मिर्चों का पाउडर ऐड कर देंगे, हाफ़ टी स्पून garam masala powder add कर देंगे। गरम मसाला पाउडर ऐड करने के बाद में इसमें यहाँ पर हाफ़ टी स्पून नमक ऐड कर देंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड करने के बाद में इसमें एक table spoon lemon juice add कर देंगे। lemon juice add करने के बाद में इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चिकन में सारे मसाले अच्छे से मिलाने के बाद में इसे 20 मिनट के लिए साइड में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। इतने हम बाकी की चीज़ें रेडी कर लेंगे। चिकन इतने मैरिनेट होगा इतने हम समोसों के लिए डो आटा लगा लेंगे। तो आटा लगाने के लिए यहाँ पर एक बाउल लेंगे और उसमें एक कप मैदा निकाल लेंगे। मैदे को अच्छे से छान कर लेंगे। मैदा लेने के बाद में इसमें क्वार्टर टी स्पून अजवाइन लेंगे। अजवाइन को हाथ पर इस तरीके से क्रश कर कर ऐड करेंगे। इसी के साथ में एक टीस्पून नमक ऐड कर देंगे और दो टेबल स्पून oil ऐड कर देंगे। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। जब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी और हाथों पर जुड़ने लगेंगी तो थोड़ा थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करते जाएंगे, उसका आटा गूंद कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें थोड़ा सॉफ्ट आटा गूंद कर तैयार करना है, तो पानी कम से कम इस्तेमाल करेंगे, उसका आटा गूंद लेंगे। तो यहाँ पर हमने आटा गूंद कर तैयार कर लिया है। यहाँ पर हमारा डो तैयार होकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। यहाँ पर इसे इस तरीके से ढककर साइड में रख देंगे। डो गूंदने के बाद में इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे और डो को साइड में रखने के बाद में इतने हम अपनी स्टफिंग रेडी कर लेंगे। डो को साइड में रखेंगे, स्टफिंग रेडी करेंगे। स्टफिंग रेडी करने के लिए एक पैन लेंगे और एक पैन लेने के बाद में इसमें दो टेबल स्पून oil ऐड कर देंगे। पैन में यहाँ पर oil ऐड कर देंगे और oil ऐड करने के बाद में oil को मीडियम फ्लेम पर अच्छे से गर्म होने देंगे। जब oil मीडियम फ्लेम पर अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हमने जो चिकन मसालों में मिला के रखा था वो ऐड कर देंगे। और चिकन ऐड करने के बाद में मीडियम फ्लेम पे कंटिन्यू चम्मच चलाते हुए अच्छे से चिकन को भून लेंगे। इसी तरीके से चिकन को हम इसी तरीके से भूनेंगे चलाते हुए अच्छे से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे। जब यहाँ पर हमारा चिकन अच्छे से भुनकर तैयार हो जाएगा तो हमारा चिकन जो होगा वो भुनते भुनते ही पक जाएगा, क्योंकि चिकन ज़्यादा टाइम नहीं लेता पकने में, तो जल्दी से पक जाएगा। चिकन पकने के बाद में इस तरीके से यहाँ पर हम कीमे को इस अपने स्पैचुला से मैश कर देंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर अच्छे से इसे मैश कर देंगे कीमे को।
यहाँ पर कीमे को अच्छे से मैश करने के बाद में अब हम इसमें एक उबला हुआ आलू ऐड कर देंगे। मैंने पहले एक आलू को उबाला, उसे अच्छे से ठंडा करा, फिर कद्दूकस कर लिया। उबला हुआ आलू इसमें ऐड करने के बाद में अब हम इसमें एक टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर ऐड कर देंगे और क्वार्टर टीस्पून नमक ऐड कर देंगे। नमक यहाँ पर कम ऐड करेंगे, सिर्फ आलू का ही नमक ऐड करेंगे। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और स्टफिंग को अच्छे से पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए। इस तरीके से अच्छे से दबाते हुए इसे मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें हमारी एक साथ मिक्स हो जाएं। हमने इसमें चिकन ऐड किया है वो भी अच्छे से आलू में मिक्स हो जाए और जो आलू ऐड किए हैं वो भी अच्छे से चिकन में मिक्स हो जाएँ। तो स्टफिंग को अच्छे से भुनेंगे पाँच मिनट तक ताकि मसाले अच्छे से पक जाएं और सब चीज़ अच्छे से कुक हो जाए। तो यहाँ पर हमारे स्टफिंग को पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। अब गैस के फ्लेम को हम बंद कर देंगे और गैस का फ्लेम बंद करने के बाद में स्टफिंग को ठंडा कर लेंगे। स्टफिंग ठंडी करने के लिए यहाँ पर इसे एक बाउल में निकाल लेंगे ताकि हमारी स्टफिंग जल्दी से ठंडी हो जाए और बाउल में निकालने के बाद में इसे साइड में रख देंगे। स्टफिंग को साइड में करने के बाद में जो हमने आटा गूंद के रखा था वो यहाँ पर निकाल लेंगे। आटा अच्छे से रेस्ट करा हुआ है तो ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब यहाँ पर इसके ऊपर थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और मैदा डस्ट करने के बाद में इस आटे की एक साथ बड़ी सी रोटी बेल लेंगे। तो यहाँ पर हम एक ही साथ में आटे की बड़ी सी रोटी बेल कर तैयार कर लेंगे। ज़्यादा पतली भी रोटी नहीं बेलेंगे और ज़्यादा मोटी भी नहीं बेलेंगे, मीडियम थिकनेस हम इस रोटी की रखेंगे। तो यहाँ पर हमने एक बड़ी सी रोटी बेल कर तैयार कर ली है। आप यहाँ पर देखिए हमने इसे मीडियम थिकनेस का रखा है। जिस तरीके से हम नॉर्मल रोटियाँ बेलते हैं बिल्कुल उस तरीके से बेलना है। जब रोटी अच्छे से बिल जाएगी तो हमारी जो स्टफिंग होगी उसे इस तरीके से यहाँ पर फैला देंगे अच्छे से। अच्छे से स्टफिंग फैलाने के बाद में यहाँ पर इसे स्पैचुले से इस तरीके से अच्छे से चारों तरफ स्प्रेड कर देंगे। अच्छे से स्पैचुले से दबाते हुए स्टफिंग को चारों तरफ फैला लेंगे। तो यहाँ पर स्टफिंग को अच्छे से फैलाएंगे और पूरी रोटी पर फैला लेंगे। किनारे थोड़े छोड़ के रखेंगे ताकि हम इसे रोल करें तो आसानी से रोल हो जाए। तो जिस तरीके से आप वीडियो में देख रहे हैं बिल्कुल इस तरीके से स्टफिंग आपको फैलानी है। जब हमारी स्टफिंग सारी इस पर अच्छे से फैल जाएगी तो यहाँ पर इसे रोल करना शुरू करेंगे। तो हल्के हल्के हाथ से बिल्कुल आराम आराम से इसे रोल करेंगे। जिस तरीके से आप लोग वीडियो में देख रहे हैं बिल्कुल इसी तरीके से रोल करना है। तो यहाँ पर रोल करने में बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी, बिल्कुल पेशेंस के साथ में आराम आराम से इसे रोल करना है। इस तरीके से हम इसे रोल कर लेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से रोल करने के बाद में अब यहाँ पर इसके जो लास्ट वाला कॉर्नर होगा उस पर अच्छे से पानी लगा देंगे ताकि ये अच्छे से स्टिक हो जाए, अच्छे से सिक्योर हो जाए। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से ब्रश से अच्छे से पानी लगा दिया है और पानी लगाने के बाद में इसे रोल कर देंगे। तो अच्छे से यहाँ पर रोल करने के बाद में अब इसकी कटिंग करेंगे। तो एक नाइफ़ लेंगे और नाइफ़ को बहुत हल्के हल्के हाथ से कट करेंगे। एक साथ इसे कट नहीं करेंगे वरना इसकी शेप जो होगी वो ख़राब हो जाएगी। तो आप जिस तरीके से आप लोगों ने वीडियो में देखा बिल्कुल इसी तरीके से हल्के हल्के हाथ से कट करते जाएंगे और इसे यहाँ एक साइड में रखते जाएंगे। बिल्कुल नाइफ़ को आराम आराम से चलाना है और बिल्कुल आराम आराम से कट करना है ताकि स्टफिंग भी बाहर ना आए और जो हमारा डो है वो भी ख़राब ना हो।
तो यहाँ पर आप शार्प नाइफ लीजिएगा, उससे जो होगी वो जल्दी से कटिंग हो जाएगी और आपके जो Pinwheel होंगे वो एकदम बिल्कुल परफेक्ट शेप कराएँ आएंगे। तो इस तरीके से हम सब कट कर लेंगे। अब यहाँ पर सारे Pinwheel एक प्लेट में रख लेंगे। Pinwheel यहाँ पर आप इन्हें फ्रीज़ भी कर सकते हैं। फ्रीज़ करने के लिए आप पहले से एक घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दीजिए। जब ये अच्छे से सेट हो जाए तो उसके बाद में निकालिए। उसे एयर टाइट कंटेनर में या फिर जिपलॉक बैग में रखकर आप पंद्रह दिन तक फ्रीज़ कर सकते हैं फ्रीज़र में। पंद्रह दिन तक आपके Pinwheel जो होंगे वो सेफ़ रहेंगे फ्रीज़र के अंदर। Pinwheel फ्राई करने के लिए मैदा की slurry रेडी कर लेंगे। Slurry रेडी करने के लिए एक बाउल लेंगे, इसमें दो टेबल स्पून मैदा ऐड कर देंगे। मैदा ऐड करने के बाद में इसमें क्वार्टर का पानी ऐड कर देंगे और इसकी एक पतली सी slurry बनाकर रेडी कर लेंगे। Pinwheel फ्राई करने के लिए कढ़ाई में मीडियम फ्लेम पे ऑयल अच्छे से गर्म कर लेंगे। यहाँ पर मैंने पहले से ही मीडियम फ्लेम पे ऑयल अच्छे से गर्म करके रखा है। मीडियम फ्लेम पर ऑयल गर्म करने के बाद में अब यहाँ पर एक एक Pinwheel लेंगे, उसे मैदा की slurry में अच्छे से डिप करेंगे और ऑयल में ऐड कर देंगे। पहले हम यहाँ पर Pinwheel को मैदा की slurry में ऐड कर रहे हैं, डिप कर रहे हैं, उसके बाद में ऑयल में ऐड कर रहे हैं। मैदा की slurry में इसलिए ऐड करेंगे ताकि जो हमने इसमें स्टफिंग यहाँ पर रखी है वो बाहर ना आ जाए ऑयल में। तो एक एक करके मैदा की slurry में डिप करते जाएंगे और ऑयल में ऐड करते जाएंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम पर ही रखेंगे और इस तरीके से बिल्कुल सारे यहाँ पर Pinwheel इसमें ऐड कर देंगे ऑयल में। तो यहाँ पर सारे Pinwheel इसमें ऐड करने के बाद में अब मीडियम फ्लेम पे सात से आठ मिनट तक इसे ऐसे ही फ्राई होने देंगे। चम्मच वगैरह टच नहीं करेंगे वरना ये टूट जाएंगे। तो यहाँ पर हमारे Pinwheel को फ्राई होते हुए सात से आठ मिनट हो गए हैं। मीडियम फ्लेम पर इस पर अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। अब एक मिनट तक मैं इसे और फ्राई कर लूँगा चारों तरफ से हिलाते हुए, ताकि इस पर चारों तरफ से एकदम अच्छा सा कलर आ जाए। तो यहाँ पर हमारे Pinwheel बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से फ्राई होकर तैयार हो चुके हैं। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और उसे निकाल लेंगे। तो आप यहाँ पर देखें, इस बहुत अच्छा सा कलर आया है और जो हमारी ऊपर की कोटिंग है वो बहुत क्रिस्पी बनकर तैयार हुई है। इसे एक टिश्यू पेपर पर रखेंगे और डिश आउट करेंगे। तो लीजिए व्यूअर्स, हमारे Pinwheel समोसा बनकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। बहुत ही गज़ब के और बहुत ही मज़े के बनकर तैयार हुए हैं। यहाँ पर हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे टमाटो केचप के साथ में। आप इसे टमाटो केचप के साथ सर्व कीजिएगा या फिर इमली की खट्टी मीठी चटनी के साथ सर्व कीजिएगा। ये Samosa Pinwheel बहुत मज़े के बनकर तैयार होते हैं और बहुत क्विकली बनकर तैयार हो जाते हैं। इसमें कोई झंझट भी नहीं होता क्योंकि हमें इसे अलग से इसमें रोटी बेलने की ज़रूरत नहीं होती। एक बड़ी सी रोटी बेलते हैं, उस पर स्टफिंग रखते हैं और एक साथ ही Pinwheel समोसे बनाकर तैयार कर लेते हैं। बनाने में बहुत मज़ा आता है और खाने में बहुत गज़ब के लगते हैं। आप इस रेसिपी को आने वाली ईद पर ट्राई कीजिएगा, अपने मेहमानों के आगे सर्व कीजिएगा और सबको एक काफ़ी पसंद आएगी। आपको हमारी आज की ये Samosa Pinwheel की रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। आपको हमारी आज की ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो आपसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। साथ ही बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, उससे हमारी आने वाली हर नई रेसिपी और नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। हम इसी तरीके की मज़ेदार सी रेसिपी अपने चैनल पर लाते रहेंगे। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।